नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका technicalmonu यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपका फोन का जो स्टोरेज है दोस्तों, यदि वो फुल हो गया है, बहुत ज़्यादा भर गया है, आपका फोन हैंग करने लगा है, तो आज मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूं दोस्तों जिससे आपके फोन का स्टोरेज बिल्कुल खाली हो जाएगा दोस्तों और कुछ भी डिलीट नहीं करना पड़ेगा। बिना कुछ डिलीट किए आप अपने फोन का बहुत सारा स्टोरेज खाली कर सकते हैं दोस्तों। आपका कोई भी इंपॉर्टेंट डेटा डिलीट नहीं होगा, कुछ भी डिलीट नहीं होगा दोस्तों। अब ये काम आपको करना कैसे है वो मैं आपको बता देता हूं, लेकिन सबसे पहले आपसे प्लीज रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करके comment बॉक्स में आप अपना नाम लिख दीजिएगा। दोस्तों आप इंस्टाग्राम पर यदि देख रहे हैं या फेसबुक पर देख रहे हैं तो जाकर के फॉलो कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पर एम एस जादौन तेरह यूजर नेम है, जाकर सर्च कर लीजिएगा, मनमोहन सिंह नाम से आईडी है। और यहां पर यदि आप फॉलो कर लेते हैं तो यहां पर आपको एक मिनट की रील के अंदर दोस्तों आपको पूरी ट्रिक्स सब कुछ जानकारी मिल जाती है दोस्तों। तो जाइए जाकर के फॉलो कर लीजिए। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं आप किस तरीके से अपने फोन का स्टोरेज खाली कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है। दोस्तों प्ले स्टोर पे जाने के बाद में आपको यहाँ पे आपकी प्रोफाइल दिखेगी ऊपर, इस पे आपको क्लिक कर देना होता है। हम इस पे क्लिक कर देंगे। इस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपको बहुत सारी ट्रिक्स देखने को मिलती है। यहाँ पर मैनेज एप्स एंड डिवाइस ये ऑप्शन भी आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा आप यहाँ पे देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको प्ले प्रोटेक्ट ये ऑप्शन भी देखने को मिलता है। और इसके अलावा यदि आप देखेंगे तो आप यहाँ पे सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पर बहुत सारी ट्रिक्स आपको देखने को मिलती है दोस्तों। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं, ध्यान से देखना दोस्तों, ठीक है। तो हम ये प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, मैनेज एप्स एंड डिवाइस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों तो अब आपको क्या करना है, यहां पर आपको ओवरव्यू और मैनेज ये दो ऑप्शन दिखेंगे। तो आपको यहाँ पे ओवरव्यू छोड़ देना है, मैनेज पे क्लिक करना है। यहां पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर आपको ये इंस्टॉल्ड ऐप मिलेंगे। मेरे फोन में आप देखेंगे तो 90 ऐप्स इंस्टॉल्ड है, ठीक है दोस्तों। प्ले स्टोर से मैंने 90 ऐप यहाँ पे इंस्टॉल कर रखे हैं, तो इनसे तो हमको कोई प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन हम यहाँ पे इंस्टॉल्ड पे क्लिक करेंगे और not installed पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए आपके फोन में वो एप्लीकेशन भी मिलते हैं दोस्तों जिनको आप यूज नहीं करते या फिर वो आपके फोन में है ही नहीं, लेकिन स्टोरेज बहुत कंज्यूम कर रखा है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहां पर आपको दिखा दूं 5.8 एमबी का, 23 एमबी का, 15 एमबी का, 17 एमबी का, और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे पैंसठ एमबी के भी एप्लीकेशन है दोस्तों। यहाँ पे 22 एमबी का, 10 एमबी का, और इसके अलावा और देखेंगे तो साढ़े सात एमबी का बहुत सारे एप्लीकेशन है। और ये आप देखिए फ्री फायर मैक्स 590 एमबी का है दोस्तों। इसने इतनी यहाँ पे जो स्टोरेज है कंज्यूम कर रखा है दोस्तों। तो इस तरीके से आप के फोन में आप देखेंगे तो दोस्तों ज्यादा भी नहीं मानो तो 10-15 जीबी का आपका जो स्टोरेज है कंज्यूम कर रखा है दोस्तों इन एप्लीकेशन ने, जो आपके फोन में है ही नहीं दोस्तों, तब भी 10-15 जीबी स्टोरेज कम से कम कंज्यूम कर रखा है। तो इनको आपको क्या करना है, स्टोरेज खाली करने के लिए आपको यहां पर, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं, इन सबको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। कैसे करेंगे सेलेक्ट, जैसे कि यहाँ पे मैं दिखा दूं फोर जी ये एप्लीकेशन है, इसको सेलेक्ट कर लिया। इसके अलावा आप ऐप लॉक फिंगरप्रिंट ये एप्लीकेशन है, इस तरीके से सारे एप्लीकेशन को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर एक ऊपर डाउनलोड का और एक यहाँ पर आप देखेंगे तो ये एप्लीकेशन मिलेगा डिलीट का, तो आपको डिलीट के इस पर क्लिक कर देना है, रिमूव पे क्लिक कर देना है। हम यहाँ पे रिमूव पे क्लिक कर देंगे दोस्तों, यहाँ पे रिमूव पे क्लिक कर देंगे तो दोस्तों यहाँ पर अब आपके फोन का स्टोरेज खाली हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों आपको ये काम करना है, तब जाकर के आपके फोन का स्टोरेज खाली होता है। और दोस्तों ये सेटिंग आप कर लेंगे, उसके बाद में आपको बैक में आ जाना है। यहाँ पे मैंने आपको बता दिया किस तरीके से करना है। बैक में आने के बाद में दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपके फोन में सेटिंग्स में जाना है दोस्तों। सेटिंग्स में जाओगे तो सेटिंग्स में जाने के बाद में स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में यहाँ पे अबाउट फोन में जाना है और यहाँ पे जाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है और आपके फोन में ये बिल्ड नंबर आपको दिखाई देगा। इस पे पांच से सात बार आप ऐसे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको डेवलपर ऑप्शन का जो फीचर है वो मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी ये कर रखा है, मेरे फोन में डेवलपर ऑप्शन है। तो अब ये आपको कहाँ मिलेगा, आप बैक में आएंगे तो यहाँ पे सिस्टम में आपको जाना होगा। सिस्टम में जाने के बाद में नीचे आप देखेंगे डेवलपर ऑप्शंस का ये फीचर आपको मिलता है, तो हम इस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक सेटिंग यहाँ पे आपको ढूंढनी होगी दोस्तों। अब वो सेटिंग क्या है, हम यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करते जाएंगे और जैसे ही आप इसको स्क्रॉल करते जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पे ऑप्शंस मिलते हैं। तो हमको जो ऑप्शंस यहाँ पे चाहिए वो हम देख लेते हैं यहाँ पे। तो आपको क्या करना है, आपको हम और नीचे जाएंगे दोस्तों, और नीचे जाएंगे तो यहाँ पर हमको ऑप्शन मिलेगा और उस ऑप्शन को आपको ऑन करना होता है दोस्तों। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं, ये देखिए force allow apps on external. तो दोस्तों ये मैंने ऑलरेडी ऑन कर रखा है, आपको भी इसको ऑन कर देना है। अब इसको ऑन करने से क्या होगा, यहाँ पे पढ़ सकते हैं makes any app eligible to be return to external storage. तो आपके फोन में यदि एसडी कार्ड लग रहा है ना दोस्तों, तो जो भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करेंगे तो दोस्तों वो सारे एप्लीकेशन आपके इंटरनल स्टोरेज की बजाय एक्सटर्नल स्टोरेज में इंस्टॉल होंगे दोस्तों। तो सारा डेटा लगभग एक्सटर्नल स्टोरेज में जाएगा दोस्तों, जिससे आपके फोन का इंटरनल स्टोरेज खाली रहेगा और दोस्तों वहां पे फिर आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों स्टोरेज फुल होने की, और आपका फोन हैंग भी नहीं होगा। बस आपको ये सेटिंग्स ऑन करनी होती है जो मैंने आपको बताया था। यहाँ पे मैं आपको वापस दिखा देता हूं वो सेटिंग को, force allow apps on external, इसको ऑन करना है। मैंने तो ऑलरेडी यहाँ पे ऑन कर रखा था दोस्तों। अब ये काम कर लेंगे, इसके बाद में बैक में आना होता है आपको, हम बैक में आ जाएंगे। अब आपके फोन में अभी आपने देखा था वहां पे प्ले स्टोर पे दिखाया था 90 एप्लीकेशन मेरे फोन के अंदर इंस्टॉल्ड है। अब दोस्तों 90 एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है तो दोस्तों वो सारे एप्लीकेशन यहाँ पे जो स्टोरेज कंज्यूम कर रहे हैं। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ किसी एक एप्लीकेशन को लेकर के, यहाँ आप देखेंगे ये एप्लीकेशन है दोस्तों जीरो क्लीनर, ये एप्लीकेशन है। अब इसने भी हमारा स्टोरेज कंज्यूम कर रखा होगा, तो मैं क्या करूंगा, इस पे लॉन्ग प्रेस कर दूंगा दोस्तों, और यहां पर आपको ऐप इन्फो पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप यहां पर देखेंगे आपको एक ऑप्शन दिखेगा स्टोरेज एंड कैशे फाइल, तो हम इस पे क्लिक कर देंगे। यहां पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों दो ऑप्शन दिखाई देंगे, क्लियर स्टोरेज का और यहां पर क्लियर कैशे का। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लियर कैशे पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हमको क्लियर स्टोरेज पे क्लिक नहीं करना है, नहीं तो आपके फोन का डेटा डिलीट हो जाएगा। और मैंने यहाँ पे बिना डेटा डिलीट करे ट्रिक बता रहा हूं दोस्तों। तो क्लियर केस पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों स्टोरेज खाली होगा। अब यहाँ पे ये तो छोटा सा एप्लीकेशन है दोस्तों, तब भी यहाँ पे 2.04 MB इसने यहाँ पे कंज्यूम कर रखी है एक्स्ट्रा, जिनका कोई काम ही नहीं है। तो आपको क्लियर कैशे पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लियर स्टोरेज पे क्लिक मत कीजिएगा दोस्तों। इसी तरीके से आपको सारे एप्लीकेशन पे करना होगा दोस्तों, जिससे ये मान लीजिए कि तीन चार जीबी, कम से कम तीन से चार जीबी आपके फोन का स्टोरेज खाली हो जाएगा दोस्तों। बस ये काम आपको करना है। और एक और बता दूं दोस्तों आपको बोनस, तो बोनस क्या है दोस्तों, यहाँ पे प्ले स्टोर पे जाना है, यहाँ पे सेटिंग्स में जाकर के यहाँ पे जनरल पे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पर ऑटोमेटिकली अर्काइव ऐप्स इसको ऑन कर दीजिएगा। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ऑन कर रखा है, तो आपको भी इसको ऑन करना पड़ेगा दोस्तों। जैसे ही आप इसको ऑन कर देंगे तो दोस्तों आपके फोन में जो भी एप्लीकेशन है दोस्तों उनको यहाँ पे मैनेज करता रहता है। यानी कि यदि आपके फोन का स्टोरेज भर जाएगा या रनिंग में चल रहा होगा, रनिंग स्लो चल रहा होगा, तो दोस्तों ये उसको मैनेज करता है, जिससे आपका फोन हैंग नहीं होता है दोस्तों और स्टोरेज रनिंग की प्रॉब्लम सॉल्व होती है। तो इसको ऑन कर दीजिएगा। अब उसके बाद में देखिएगा आपके फोन में बहुत सारा स्टोरेज खाली हो जाएगा दोस्तों, बिना कुछ डिलीट किए हुए ही। यहाँ पे आपको डिलीट कुछ भी नहीं करना होता है, इससे ऑटोमेटिकली अर्काइव ऐप से डिलीट कुछ भी नहीं होता है दोस्तों। यहाँ पे सिर्फ आपके एप्लीकेशंस को ये मैनेज करके रखता है और यदि एप्लीकेशन हैंग करते हैं या कोई प्रॉब्लम होती है तो वो यहाँ पे सब कुछ मैनेज कर लेता है, सॉल्व करता है उनकी प्रॉब्लम्स को, जिससे आपके फोन को यूज करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों, कभी भी हैंग नहीं होगा।